नमस्कार दोस्तों, आइए देखते हैं कि कल मार्केट कैसे कामकाज कर सकती है, लेकिन उससे पहले डिस्क्लेमर जो आप शुरू में पढ़ भी सकते हैं कि मेरी तरफ से कोई बाय सेल कॉल रिकमेंडेशन नहीं है। लर्निंग पर्पज़ के लिए वीडियो, कुछ भी खरीदने या बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की मदद ले लीजिएगा। आपको होने वाले प्रॉफिट या नुकसान के लिए मैं या मेरा चैनल किसी भी तरह से जिम्मेवार नहीं होगा। तो दोस्तों, आज जो हुआ है, क्या ये नॉर्मल रूटीन का ट्रेडिंग थी? जो मार्केट डेली हाई बनाती जा रही है, क्या ये नॉर्मल है? आ, कई लोग अभी चौदह हज़ार, सोलह हज़ार, सत्रह हज़ार, बीस हज़ार तक की बातें करनी शुरू कर दी हैं। तो मेरे वह दोस्त जिन्होंने मेरा वीडियो देखा होगा कि निफ्टी तेरह हज़ार या पंद्रह हज़ार, तेरह हज़ार डिफिकल्ट लग रहा है, लेकिन पंद्रह हज़ार आसान लग रहा है। रीज़न उसका ये है, उसका सारा क्रेडिट जाता है हमारे रिटेलर्स को, जो नए नए मार्केट में आए हैं, कुछ यूट्यूब चैनल देखे हैं, कुछ ऑनलाइन स्टफ पढ़ा है, कुछ थोड़े बहुत टेक्निकल सीख लिए हैं। तो टेक्निकल और सभी की सहायता से वो क्या कर रहे हैं, डेली मार्केट में पुट ऐसी खरीदते हैं, ऐसी खरीदते हैं कि मार्केट जो है ऊपर ही भागी जा रही है। कहते हैं थोड़ा ज्ञान जो है वो सेहत के लिए हानिकारक होता है। तो यहाँ पे थोड़ा ज्ञान सेहत के लिए हानिकारक का तो मुझे पता नहीं है, लेकिन उस थोड़े से ज्ञान के सहारे करोड़ों रुपए का जो है लॉस जो है रिटेलर डेली मार्केट में कर रहा है। और कैसे कर रहा है, अब आगे आप डाटा पे देखोगे, डाटा क्या कहता है। आज क्या हुआ है, आप स्क्रीन पे देखिए, एफआईआई ने आज भी बाइंग की है thirty five sixty four, three thousand five hundred sixty four crore की, सामने से ढाई हज़ार करोड़ के लगभग की सेलिंग डीआईआई ने की है, बाकी की सेलिंग रिटेलर्स और बाकी इंस्टीट्यूशंस ने की है। लेकिन उससे पहले देखिए स्क्रीन पे मेरा क्या व्यू था मेंबर्स एक्सक्लूसिव चैनल पे आठ बज के तेईस मिनट पे कि निफ्टी जो है gap up gap up open होगी, जैसे एस जी एक्स दिखा रहा था, लगता है कल या कल के हाई या उससे ऊपर ओपन होगा, वेट करना, डिप आएगा तो बाय करना, लेकिन डिप सारा दिन मार्केट में आया ही नहीं। साथ में लिखा था कि प्रास की शॉर्ट है कॉल्स में, वह मार्केट को तेरह हज़ार चार सौ या उसके नीचे ले जाने की कोशिश करेंगे, एक बार वहां बाय करके चलना, लेकिन सारा दिन जो है उनकी भी मेहनत बेकार ही गई। उसके बाद मैंने लिखा था कि तेरह हज़ार पाँच सौ की नेक्स्ट वीक की पुट ट्राई करना अगर किसी ने करनी है तो, क्योंकि आज मुझे लग रहा था कि कुछ दिक्कत होने वाली है मार्केट में, जो मैंने अपडेट भी किया था कि कुछ होगा जो ढाई बजे के बाद, और आपने देखा कि तेरह हज़ार चार सौ से पाँच सौ के बीच में। कहते हुए मुझे हंसी आ रही है कि आज लाइव मार्केट में तकरीबन एक करोड़ से ज़्यादा का जो ओपन इंटरेस्ट में खाली आज ही आज की पुट्स में हुआ। अब लग ये रहा था कि शायद ये बड़े प्लेयर्स ने कुछ पुट एक्यूमुलेट की होंगी, यहाँ से जो है शार्प फॉल भी आ सकता था, लेकिन वो पुट जो है वो सारा कारनामा हमारे रिटेलर्स ने किया। अब कैसे किया वो आप आगे डाटा में देखोगे। तो उसके सामने जो हमारा इंडेक्स ऑप्शन चैनल है, वैसे तो मैंने दस ट्रेड ही महीने के देने थे, लेकिन आज मैंने छठा ट्रेड भी देने की कोशिश की, दो बार कोशिश की और दोनों बार मैंने एग्जिट करवाया। आप देख भी सकते हैं स्क्रीन पे तेरह हज़ार पाँच सौ की पुट, मैंने कहा कि अगर 90 या 90 के नीचे खुले तो आप वहाँ पे खरीदिएगा। 93.50 का लो लगाया, उसके बाद ये 105 तक गई, 110 तक गई, फिर उसके बाद नीचे आई और उसके बाद तबाही हो गई। फिर तेरह हज़ार पाँच सौ की पुट मैंने बोला कि आप 17 दिसंबर की ले सकते हो 140 पे। 140 के बाद सीधा 150 इसने लगाया कुछ एक आध मिनट के लिए और उसके बाद दिन भर नीचे आई, फिर 135 और अल्टीमेटली 110 112 के लेवल तक चलेगी। और मंथली पुट्स की भी बुरी हालत हो रही है, लग रहा है कि पुट वालों को कुछ भी नहीं मार्केट से मिलेगा। अब देख चलिए दोस्तों डाटा पे देखिए डाटा क्या बना है। हंसी भी आ रही है मुझे डाटा को देख के कि क्लाइंट जो है आज फुल बीरिश पोजीशन लेके गया, F I I bullish position लेके गया, प्रास मिक्स व्यू ही लेके गए हैं, लेकिन मिक्स व्यू से ज़्यादा आप इसको बोलेंगे कि थोड़ा हल्का सा बुलिश पोजीशन लेके गए हैं, क्योंकि आज इन्होंने अच्छी खासी पुट्स राइट की हैं। इनको लग रहा है मार्केट ऊपर जाएगी तो इनको पुट में मुनाफा देखने को मिल सकता है। और डी I I उन्होंने भी आज जो है हल्का सा अपना नंबर कवर किया, बुलिश व्यू ही लिया है। अभी चलिए दोस्तों देखिए नेट डाटा के ऊपर, नेट डाटा क्या कहता है। मार्केट ने साढ़े तेरह हजार का लेवल क्रॉस क्या किया, रिटेलर फिर से जाके उनको लग गया कि अब तो टॉप बन गया, अब इसके बाद क्या उन्होंने क्या किया, दोबारा से इंडेक्स फ्यूचर शॉर्ट कर दिया। अब देखिए उनके पास twenty three thousand nine hundred forty eight contract हैं। तो मेरे वह तो जिन्होंने वीडियो देखा होगा उसमें मैंने क्लियर कट लिखा बोला था कि जब तक ये पैसा नहीं देंगे एफ I I को, एफ I I इनके गले में जो फांसी का फंदा डाल दिया है ये उनको छोड़ने से रहे। अब D I I forty three thousand, forty two thousand nine hundred nine contract आज इन्होंने हल्का सा नंबर अपना कम किया है। और एफ I I इसने नंबर बढ़ाया है seventy six thousand six hundred seventy seven contract है अब इनके पास, और प्रॉस के पास nine thousand eight hundred twenty contract हैं जो इन्होंने बेचे हैं। मतलब आज देखिए प्रॉस ने भी थोड़ा सा मंदी खेली है और क्लाइंट ने भी मंदी खेली है, और दोनों के जो इंडेक्स फ्यूचर हैं वो एफ I I ने लपक ली है और मार्केट ऊपर ऊपर ही खींचते गए। अब इंडेक्स कॉल में देखिए क्या हुआ है, twenty nine thousand seven hundred fifty four contract ये रिटेलर्स ने राइट किए हैं, बेच के गए हैं। डी I I number में चेंज नहीं है, एफ I I call खरीद के गए हैं। अब इनके पास seventy one thousand four hundred thirteen contract है और प्रॉस के पास forty one thousand nine hundred twenty six contract है। अब पुट साइड में क्या हुआ, एक्शन देखिए, सारा एक्शन जो पुट साइड में है, लॉन्ग देखिए रिटेलर ने कितने एक लाख छिहत्तर हज़ार कंट्रैक्ट लॉन्ग किए, उसके सामने एक लाख छः हज़ार कंट्रैक्ट शॉर्ट किए और thirty five thousand three hundred forty seven जो पुट्स हैं ये इन्होंने खरीदी हैं। ये कल के लिए लेके गए हैं कि कल इनको इनमें मोटा मुनाफा देखने को मिलेगा, ताकि मार्केट कल तीन चार सौ point gap down gap down हो जाएगी और इनको जो है पुट्स में अच्छा खासा मुनाफा होगा। शायद इनकी ये सोच रही होगी। अब मार्केट क्या करेगी वो आगे देखते हैं कल क्या होगा। डी I I number में चेंज नहीं है, एफ I S ने नंबर कम किया, अब इनके पास फिफ्टी फोर थाउजेंड कंट्रैक्ट है और प्रॉस एक लाख उन्नीस हज़ार तीन सौ सत्तर कंट्रैक्ट इनके पास हैं। अब आप देखिए प्रॉस ने क्या किया, ये फुल बुलिश व्यू लेके गया, लेकिन ऊपर से इसने हल्का सा क्या किया, इंडेक्स फ्यूचर बेच दिया है। और स्टॉक फ्यूचर में क्या हुआ है, क्लाइंट्स के पास चार लाख सत्तावन हज़ार तीन सौ सत्तर ये कंट्रैक्ट हैं और एफ आई ए ने नंबर कम दोबारा किया, अब इनके पास one lakh seventy eight thousand four fifty six contract हैं और प्रॉस ने नंबर बढ़ाया है, अब इनके पास seventy two thousand eighty five contract हैं। तो दोस्तों ये था डाटा का हाल। अब चलिए ऑप्शन चेन में देखिए कि ऑप्शन चेन से कि मार्केट क्या कल कर सकती है। निफ्टी ने तेरह हज़ार पाँच सौ के ऊपर की क्लोजिंग दी है। अब तेरह हज़ार पाँच सौ पे देखिए, दिन भर में तो अच्छा ओपन इंटरेस्ट था, जाते जाते कुछ कवरिंग भी हुई है। तेरह हज़ार चार सौ के ऊपर पैंसठ लाख का ओपन इंटरेस्ट कवर पहुंच गया था। बाद में देखिए लोगों ने लॉस बुक किया और अपनी पोजीशन काटी है। अब तेरह हज़ार पाँच सौ पे चौंतीस लाख का ओपन इंटरेस्ट है, जिसमें से तीस लाख जो राइटिंग है वो आज ही आज हुई है। मतलब तेरह हज़ार पाँच सौ से चार सौ के बीच में सारी सप्लाईज जो है ना, ये सारी प्रॉस के द्वारा की गई है। वहीं तेरह पाँच सौ की अगर काल पे देखोगे, तैंतीस लाख पचासी हज़ार नौ सौ पचास <coughs> माफ कीजिएगा, ओपन इंटरेस्ट है, जहां पे पांच लाख अठारह हजार का आपको कवरिंग नजर होती हुई आई है, मतलब यहां पे मुनाफा बांधा है जो कल काल लेके गए थे। वहीं तेरह छः सौ, छः सौ पचास, सात सौ, ये सारी जो काल जो है ये, ये राइटिंग मुझे लग रहा है हमारे क्लाइंट्स ने की है, क्योंकि उन्होंने ही काल बेची है। तो अब हो क्या सकता है इस डाटा को देख के, अगर मैं देखूं तेरह हज़ार छः सौ जो है फर्स्ट रेजिस्टेंस है, उसके बाद तेरह हज़ार सात सौ है। अगर मार्केट गैप अप ओपन होती है तो जैसे रोज हो रही है, फिर हम डाटा पे नज़र रखेंगे कि डाटा कैसे फॉर्म होता है। लेकिन रेंज जो कल की बन के आ रही है वो तेरह चार सौ से लेके तेरह छः सौ, छः सौ पचास की बन के आ रही है। वो कैसे मेरे को जो समझ में आ रहा है, कल मुझे लग रहा है कि रिटेलर अपनी पोजीशन देखेगा मंदी की, वो एक्सपायरी प्ले करने की कोशिश करेगा, खुलते ही वो ऐसा ना हो कि कॉल्स में बैठ जाए और आपको तेरह पाँच सौ, छः सौ पे अच्छा खासा एडिशन देखने को मिल जाए। और बाद में जो आप देखते हो कि अगर वहां पे कॉल्स में अच्छा एडिशन हुआ जैसे आज पुट में हुआ था, तो मार्केट अगर कोई कल बड़ी मेजर फॉल दे दे तो इसमें आप हैरान मत होना। सिर्फ आपको डाटा पे नजर रखना है, डाटा जैसे बोलेगा वैसे आप जो है कामकाज करना, साथ में वर्ल्ड मार्केट पे जरूर नजर रखना।
अगर वर्ल्ड मार्केट ने अच्छा साथ दिया और हम गैप अप ओपन हो गए और तेरह हज़ार छह सौ पे ही ओपन इंटरेस्ट पे एडिशन स्टार्ट हो गया पुट साइड में, और तेरह छः सौ से पाँच सौ के बीच में अगर एक करोड़ पुट अगर खरीदी गई तो आपको कल सात सौ, साढ़े सात सौ की एक्सपायरी देखने को भी मिल सकती है। और अगर कॉल्स में एडिशन स्टार्ट हो गया तेरह छः सौ और पाँच सौ पे आप नज़र रखिएगा जो आज कटी हैं, अगर कहीं नीचे खुलती है और तेरह पाँच सौ की कॉल्स पे एडिशन स्टार्ट हो जाएगा तो फिर आपको मार्केट नीचे की तरफ जाती हुई नजर आ सकती है। तो कल की रेंज थोड़ी बड़ी हो सकती है, तेरह चार सौ, साढ़े तीन चार सौ से लेके तेरह छः सौ, छः सौ पचास तक की रेंज कल की निफ्टी की रह सकती है। अब चलते हैं बैंक निफ्टी पे, देखते हैं कि बैंक निफ्टी ने में ने क्या किया है। बैंक निफ्टी में भी सेम काज, काज हुआ है जैसे निफ्टी में हुआ है। बैंकनिफ्टी तीस हज़ार आठ सौ के लगभग की क्लोजिंग दी है, थर्टी थाउजेंड एट हंड्रेड की। अब तीस हज़ार पाँच सौ की पुट पे आप देखोगे सात लाख चौरानवे हज़ार सात सौ पच्चीस ये ओपन इंटरेस्ट है, जिसमें से छः लाख तिहत्तर हज़ार सात सौ पच्चीस आज ही आज ऐड हुआ है। इवन तीस हज़ार छः सौ, सात सौ, अब हर जगह देखोगे अच्छा एडिशन आपको नजर आ रहा है, तीस हज़ार दो सौ, एक सौ, हर जगह आपको नजर आएगा। ये सारा जो सप्लाई है ये प्रॉस की तरफ से हुई है, क्योंकि अच्छी खासी राइटिंग वही जो है पुट में करके गए हैं। वहीं सामने से देखिएगा, काल में तीस हज़ार, इकतीस हज़ार, इकतीस हज़ार पे, तीस हज़ार पाँच सौ पे, चार सौ पे, तीन सौ पे आपको हर जगह अनवाइंडिंग नजर आएगी। लेकिन फिलहाल जो कल के लिए रेंज नजर में आ रही है वो मुझे इकतीस हज़ार की आ रही है, जहां पे पहला रेजिस्टेंस है इकतीस हज़ार और तीस हज़ार पाँच सौ है जो है वो फिलहाल सपोर्ट का काम कर सकता है और इकतीस हज़ार अच्छा रेजिस्टेंस का काम कर सकता है। तो दोस्तों मैंने पीछे कई बार वीडियो आपसे डिस्कस किया कि ये जो राइटिंग जो, जो है पुट में पागलों की तरह रिटेलर खरीदना शुरू कर देता है, ये सोच के कि अब इसके बाद क्या, इसके बाद जहां और भी हैं, उसको ये समझ के चलना चाहिए। और काल्स में तो खुला नीला आकाश है, काल्स में कुछ भी हो सकता है, क्योंकि पुट लोगों ने भर भर के रखी है, वीकली भी और मंथली भी। तो जब तक उनका पुट से मोह भंग नहीं होगा, जब तक वो इंडेक्स फ्यूचर में अपना पोजीशंस बुक नहीं करेंगे, कोई ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपको कल डेढ़ दो सौ पॉइंट का अगर कोई गैप डाउन मिल जाता है या कोई इंट्राडे में मंदी आ जाती है तो आप देखोगे वो मंदी भी खरीद ली जाएगी। तो मुझे अभी लंबा चौड़ा करेक्शन मार्केट में नज़र नहीं आ रहा। कब तक नहीं आ रहा? जब तक कि रिटेलर और प्रॉस ये बुलिश नहीं बनते, अपनी पोजीशन नहीं काटते, पहला और दूसरा, क्योंकि एफआईआई को ये पैसा नहीं देते तब तक एफआईआई इनको नहीं छोड़ेगा। और दूसरा, जब तक प्रॉस और रिटेलर आपस में ये खेल बंद नहीं करते, प्रॉस सप्लाई कर रहा है, रिटेलर खरीद रहा है, प्रॉस की एक ही मेंटालिटी है रिटेलर को लूट के जाना और रिटेलर लूटता जा रहा है, तो मुझे नहीं लगता कि इतनी जल्दी जो है ये अपसाइड जो है अभी रुकेगी।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि कल आपको जो है इस एनालिसिस के बेसिस पे कुछ मुनाफा देखने को मिले। जैसे भी कुछ होगा, कोई स्पेशल मूवमेंट मुझे नजर आएगी तो मैं जरूर टेलीग्राम चैनल पे अपडेट करने की कोशिश करूंगा। मेरे वह दोस्त जिन्होंने अभी तक अकाउंट ओपन नहीं किया अपना डीमैट, देखिए कितनी तेजी चल रही है मार्केट में। अगर अभी आप अभी तक आप चूक गए हैं तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं मेरे एक्सक्लूसिव चैनल पे, जो मैं शुरू में आपको दिखाता भी हूं। करना कितना है, आपने डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया, लिंक यूज कीजिए, अपना अकाउंट ओपन कीजिए और मेरे साथ जुड़ जाइए। मेरे वह दोस्त जिनको अपस्टॉक में अकाउंट ओपन करने में दिक्कत आ रही है तो स्क्रीन पे आप एक बार जब अकाउंट ओपन करते हैं, लॉग इन करते हैं, तो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे आप मिस कॉल दे दीजिए, आपको अपस्टॉक की तरफ से सामने से ही फोन आ जाएगा और बाकी का वो अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस खुद ही कंप्लीट करा देंगे। इसी के साथ दोस्तों वीडियो यहीं खत्म करने की इजाज़त चाहता हूं। उम्मीद करता हूं कि कल आपको ढेर सारा मुनाफा देखने को मिले। नमस्कार, जय हिंद।